मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, आज बताएँगे कि श्राद्ध की परंपरा कब शुरू हुई। तो मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब मैं कोई धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। महाभारत काल में सबसे पहले श्राद्ध का उपदेश अत्रि मुनि ने महर्षि निमि को दिया था। इसे सुनने के बाद ऋषि निमि निमि ने श्राद्ध का आरंभ किया। इसके बाद अन्य महर्षियों और चारों वर्णों के लोग भी श्राद्ध करने लगे। वर्षों तक श्राद्ध का भोजन करते रहने से पितृदेवता पूर्ण तृप्त हो गए। श्राद्ध का भोजन लगातार करने से पितरों को अजीर्ण रोग हो गया, इससे उन्हें कष्ट होने लगा। अपनी इस समस्या को लेकर वे ब्रह्मा जी के पास गए और उनसे इस रोग को मुक्ति दिलाने की प्रार्थना की। पितरों की प्रार्थना से द्रवित होकर ब्रह्मा जी ने कहा कि आपका कल्याण अग्निदेव करेंगे। इस पर अग्निदेव ने कहा कि अब से श्राद्ध में मैं आपके साथ भोजन करूँगा, मेरे साथ रहने से आपका अजीर्ण दूर होगा। यह यह सुनकर पितर प्रसन्न हुए। बस तभी से श्राद्ध में सबसे पहले अग्नि का भाग दिया जाता है और पितरों को अजीर्ण रोग से मुक्ति मिलती है। ऐसा कहा जाता है कि अग्नि में हवन करने के बाद पितरों के निमित्त दिए जाने वाले पिंडदान को ब्रह्म राक्षस भी दूषित नहीं करते। सबसे पहले पिता, उनके बाद दादा और उसके पश्चात परदादा के निमित्त पिंडदान करना चाहिए। यही श्राद्ध की विधि है। प्रत्येक पिंड देते समय ध्यान मग्न होकर गायत्री मंत्र का जाप तथा सोमाय पित्रे मते स्वाहा का उच्चारण करना चाहिए। पितृपक्ष के सभी दिन श्राद्ध किया जा सकता है, लेकिन इसमें से कुछ विशिष्ट दिन है जिनमें आप उनसे संबंधित व्यक्तियों की श्राद्ध कर सकते हैं। जिन पूर्वजों की मृत्यु तिथि ज्ञात न हो उनका श्राद्ध अमावस्या के दिन होता है। सधवा स्त्री की मृत्यु किसी भी तिथि को हो, लेकिन पितृपक्ष में उनका श्राद्ध नवमी तिथि को किया जाता है। कोई व्यक्ति अपने जीवन काल में संन्यासी हो गया हो, उसकी मृत्यु किसी भी तिथि में हो, लेकिन पितृपक्ष में उसका श्राद्ध द्वादशी तिथि को होता है। दुर्घटना, हत्या, युद्ध में या किसी जीव जंतु के काटने से किसी भी तिथि में हुए मृत व्यक्ति का श्राद्ध पितृपक्ष में चतुर्दशी तिथि को होता है।